नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 27 इयर्स है जो कंप्लीट हो चुकी है, अट्ठाईसवां रनिंग है। इस पाम में देखें तो एक अच्छी खासी सीधी रेखा बन रही है। ऐसे लोग काफ़ी समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। सेकंड चीज़ देखें तो ये पाम थोड़ा सा रेक्टेंगल है, तो व्यक्ति बैठे बैठे या बोलकर कार्य करने की इच्छा शक्ति होती है उसे। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है, पर सेकंड फैलेंज अच्छा है तो जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ करेंगे, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहेंगे। और बहुत ज़्यादा मांसल भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, तो कहीं ना कहीं थोड़े से कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी रहेगा। दोनों उंगलियों में देखें तो लगभग समानता है, कोई ऊपर या नीचे शो नहीं हो रही है। और ये छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कहीं ना कहीं कमज़ोर होता है। पर इनका मनी ट्रायंगल अच्छा है तो मुझे नहीं लगता ये मनी मैनेजमेंट में कमज़ोर रहेंगे। और उंगलियां छोटी है तो फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। दूसरा एक एडवांटेज और है, ये सूर्य की उंगली थोड़ी सी चम्मच आकार है। जब इस तरह का शेप बनता है, ये बहुत बड़ा शेप तो नहीं बन रहा पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा आभास अच्छा होता है, तो ये सूर्य के शक्ति को बढ़ा देती है इस तरह का शेप अगर मिले तो। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत पर एक बहुत बड़ी खड़ी रेखा है। ऐसे लोग बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपन्नता पा लेते हैं, अच्छी खासी, और इनका बुढ़ापा बहुत अच्छा जाता है। और सिंगल रेखा है तो जब भी ये शाइन करेगी तब जीवन में वो पीरियड जो होता है अचानक धन लाभ, यानी उस तरह का कोई 25 लाख, 50 लाख या 10 लाख इस तरह का अचानक धन लाभ नहीं होता, पर अगर कोई व्यक्ति 1 लाख रुपया कमा रहा है तो ये शाइन करती है उस समय 2 लाख 4 लाख की इनकम होती है पर मंथ की, जब तक ये शाइन करती है तो। यहाँ पर एपेक्स साइन भी बनी हुई है, तो ये व्यक्ति को बुध के पर्वत को गुणों को बढ़ा देती है, यानी अच्छे बिजनेस माइंडेड ऐसे लोग होते हैं, वाणी इनकी अच्छी होती है और बुध पर्वत अच्छा है तो स्पष्ट वक्ता होते हैं। सूर्य पर्वत पर कोई स्ट्रांग लाइन नहीं है, तो बेसिक सफलता इजीली प्राप्त होती है ऐसे लोगों को, कम संघर्ष करना पड़ता है।
और यहाँ पर एक विद्या रेखा भी है, तो व्यक्ति को विद्या रेखा होने पर बेसिक समझ अच्छी खासी होती है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। अब इनका जो शनि पर्वत है वो कहीं ना कहीं मुझे दबा हुआ लग रहा है, तो इसका एक माइनस पॉइंट होता है। एक तो आपके जीवन में मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है और सेकंड चीज़ होता है कहीं ना कहीं इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। इसका मतलब ये नहीं कि व्यक्ति गरीब रहता है, कितनी भी अमीरी हो उसे इंटरेस्ट पे करना ही पड़ता है। इससे उसकी संपत्ति से कोई लेना देना नहीं। अगर व्यक्ति 10 करोड़ का भी आसामी बने तो उस पर 1 करोड़ 50 लाख की या एक दो करोड़ की लोन तो रहेगी। तो ये एक चीज़ दिख रही इनके हाथ में। यहाँ पर एक रेखा चलकर जुपिटर की ओर जा रही है, तो ऐसे लोगों के जीवन में बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं। यहाँ पर स्क्वायर साइन बन रही है तो व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ मिलता है और कंटिन्यू बहुत सारी रेखाएं है, तो बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम होती रहेगी। जुपिटर माउंट देखे तो यहाँ पर एक ये कंप्लीट है या नहीं पता नहीं, अगर ये ट्रायंगल कंप्लीट होगा तो ये भी एक एडवांटेज है, सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ, और न भी प्राप्त करे ये लाभ व्यक्ति तो भी आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होता है। और जुपिटर माउंट में मुझे कोई माइनस पॉइंट नहीं लग रहा, एक कंटिन्यू चलने वाली लाइन है जो कंटिन्यू प्रोग्रेस देगी इनको। सेम अंदरूनी मंगल भी काफ़ी मजबूत है। जब आपका अंदरूनी मंगल मजबूत होता है तो शरीर में ऊर्जा अच्छी होती है और छोटी-मोटी जो बीमारियां होती है वो नहीं लगती, जैसे डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, इस तरह की बीमारियों से ज़्यादातर निजात मिलती है। गोलियां कम खानी पड़ती है जीवन में और शरीर की ऊर्जा बहुत अच्छी होती है। और इनका तो काफ़ी क्लीन है तो काफ़ी अच्छा शरीर में ऊर्जा इनको मिलेगी। बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा, ये भी एडवांटेज है। प्लस चंद्र पर्वत देखे तो चंद्र पर्वत पर एक क्रॉस बन रहा है, ये व्यक्ति को डर पैदा रखता है, इनको हमेशा डर सताता है, आज मैं जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे गिर गया, तो इस तरह की फीलिंग इनको हमेशा लगी रहती है। इसका उपाय मैं इनको दे दूंगा। दूसरी चीज़, यहाँ पर मुझे स्क्वायर साइन नज़र आ रही है, ये स्क्वायर साइन होती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं सच्चाई पसंद इंसान होता है, उसे झूठ पसंद नहीं आता। दूसरा एडवांटेज है इनके हाथ में, ये या जीवन रेखा जो है वो चंद्र पर्वत की ओर जा रही है, ये अपने जन्मस्थल से दूर जाने पर इनके जीवन का विकास अच्छा पाया जाता है। अपने जन्मस्थल पर इस तरह के लोग जिनकी जीवन रेखा इस तरह से जाती है वो अपने जन्मस्थल पर ज़्यादा विकास नहीं कर पाते, ये भी एक पाया गया।
और अच्छी बुध रेखा है तो सफलता तो इनको जीवन में हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगी, क्योंकि अच्छी खासी बुध रेखा उसके द्वारा मनी ट्रायंगल भी बन रहा है और एक ग्रेटर ट्रायंगल भी निर्माण हो रहा है। मनी ट्रायंगल बहुत बड़ा नहीं है, पर ग्रेटर ट्रायंगल बड़ा होने के कारण, हाथ का कलर अच्छा होने के कारण ये उन्नति अपने जीवन में हंड्रेड परसेंट करेंगे। शुक्र पर्वत भी अच्छा है, लग्जरी लाइनें हैं तो जीवन लग्जरियस रहेगा। और एक व्यवस्थित शुक्र पर्वत है, यानी बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं तो बहुत ज़्यादा लग्जरी की चाहत भी नहीं होती, बहुत ज़्यादा लग्जरी से दूर भी नहीं भागना रहता है। एक जैसा देश वैसा भेष रहने वाली जो आदत होती है उस तरह से रहने वाले इंसान होते ही ये लोग, तो ये एडवांटेज है। अब इनकी हृदय रेखा को देखते हैं। हृदय रेखा काफ़ी उत्तम तरीके से इतनी डीप से निकल रही है। अब ये जब कवर लेती है तो ये लोग भावुक होते हैं, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते हैं। प्लस जवानी में प्यार का प्रदर्शन करना भी इनको पसंद आता है। और यहाँ पर एक दो फ्लड लाइनें भी है, तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और ये लोग भावुक होते हैं और साथ में भरोसे लायक होते हैं, सबसे मिलकर रहने वाले लोग होते हैं, किसी से दुश्मनी क्या होती है इनको पता ही नहीं होता। एक तरह की देवदूत तरह की मानसिकता इनमें पाई जाती है। तो ये भी एक एडवांटेज इनके जीवन में है। अब इनकी जो माइंड लाइन है उस पर यहाँ पर उभार है। जब भी माइंड लाइन पर उभार हो तो व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई टेंस आता ही है। अब इनकी जीवन रेखा पर ऐसा कोई टेंस दिख नहीं रहा है, पर यह उभार लगभग 26 के आसपास से लेकर 30-32 तक है। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा टेंस बना ही रहेगा जीवन में, क्योंकि उभार व्यक्ति को टेंस देता ही है। पर उसके बाद धीरे धीरे एक सेटल होते हुए एक अच्छी सी माइंड लाइन बुद्धि प्रतिभा वाली चल रही है, तो बुद्धि प्रतिभा काफ़ी उत्तम रहने वाली है। पर यही माइंड लाइन का जो प्रेशर है वो जीवन रेखा पर शो नहीं हो रहा है। जीवन रेखा पर बहुत सारे इसी पीरियड में ऑफशूट भी है। और जब माइंड लाइन आपकी अच्छी होती है, हाँ थोड़ा सा माइनस पॉइंट ये रहेगा कि प्लानिंग जब भरपूर बनाएंगे और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहेगी, इम्प्लीमेंट नहीं होगी। और उत्तम तरीके की माइंड लाइन है। इस पीरियड के बाद तो ये काफ़ी धार्मिक भी बनेंगे। ये पीरियड होगा लगभग तीस तक का, तीस इकतीस तक का पीरियड, और उसके बाद ये माइंड लाइन काफ़ी सुंदर होकर नीचे की तरफ चल रही है। पर ये जब भी थोड़ा सा उभार होता है तो कहीं ना कहीं प्रेशर जीवन में रहता ही है। और ये झुकती है तो सपने बढ़ेंगे, धार्मिकता बढ़ेगी, बाहर वालों के लिए उत्तम होंगे, पर घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करेंगे।
ये एक माइनस पॉइंट इनमें रहेगा। बाकी बुद्धि प्रतिभा अच्छी रहेगी, इमेजिनेशन पावर काफ़ी ट्रिमेंडस रहेगा। अब इनकी जीवन रेखा पर जो खेल हो रहा है, पहले हम इनकी एक और फोटोग्राफ्स है उस पर चलते हैं, जिसमें राहु रेखा शो हो रही है। ये देखिए, एक यव साइन है, ये लगभग 24 से लेकर 29 तक के पीरियड में। अब ये यव साइन के दो मतलब होते हैं, एक तो पेट खराब करती है जीवन में हमारे, दूसरा हमें कहीं ना कहीं ऐसा एहसास कराती है जैसे लगाम से किसी ने पकड़ के रखा हो। ये एक चीज माइनस पॉइंट दिख रही है। एक 26 के आसपास बहुत बड़ा ऑफशूट है, प्लस माइनस वन ईयर। इस पीरियड में कोई ना कोई अच्छी सफलता इनको जीवन में हासिल हुई होगी, इनको या इनके घर वालों को। उसके बाद 27 के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा कट कर रही है, हल्की सी। उसके बाद एक और ऑफशूट है 28 के आसपास है। उसके बाद 29 में एक राहु रेखा है। उसके बाद 34 में एक राहु रेखा है। उसके बाद 37 में एक राहु रेखा है। उसके बाद 39 में है और लास्ट राहु रेखा 43 में इनके हाथ में है। और एक हल्की सी 51 के आसपास भी है यहाँ पर। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। मैं वापस रिपीट करता हूँ, सत्ताईस, twenty nine, thirty four, thirty seven, thirty nine, forty three और फिफ्टी वन। पर केवल राहु रेखाएं गिनाने से नहीं होगा, ये ऑफशूट भी साथ साथ में देखिए, बहुत सारे ऑफशूट है। तो जीवन में सफलता है, प्रॉपर्टी आप भरपूर आएगी इनके जीवन में, क्योंकि ट्रायंगल भी भरपूर बन रहे हैं। तो ये सफल व्यक्ति का हाथ है। इतने सारी जब ऑफशूट हो किसी व्यक्ति के हाथ में तो वो अच्छी सफलता जीवन में प्राप्त करता है। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज इनके जीवन में है। अब इनके फेट लाइन की ओर चलते, फेट लाइन पर भी देखें तो ये उम्र में यहाँ पर कोई ना कोई खर्चा आया होगा, लगभग 26 के आसपास, एक 28 के आसपास या 27 के आसपास, एक 34 के आसपास कोई ना कोई खर्चा आएगा। यहाँ से एक और इनकम की लाइन शुरू होगी, एक और, और ये जो दो लाइनें कट कर रही है, एक का पीरियड है लगभग 46 के आसपास का, या तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा या इनको इस समय घाटा जाएगा। और एक ये इन्वेस्टमेंट वाली लाइन है, ये पीरियड होगा 51 के आसपास।
ये दो माइनस पॉइंट या प्लस पॉइंट कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जब हृदय रेखा से निकलती है तो जजमेंट लेने में तकलीफ आती है, या तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कराती है या हमें नुकसान देती है। तो ये forty six, sorry, forty six, forty seven के आसपास है और एक 51 के आसपास है। उसके बाद भी ये अच्छी खासी चलकर दूसरी फेट लाइनें भी है जो आगे तक बढ़ रही है। और ये और तो कहीं बहुत ज़्यादा रुकावटें इनके हाथ में नहीं है। छोटे मोटे कष्ट हर एक के जीवन में आते हैं, बहुत सारे ऑफशूट है, अच्छी धन रेखा है, सब कुछ हाथ का कलर भी अच्छा है, तो प्रोग्रेस तो इनके जीवन में रहने वाली है। तो आशा रखता हाँ, पर इनकी जिस तरह की जीवन रेखा है, ये अपने जन्मस्थल से दूर जाएंगे तो ज़्यादा विकास करेंगे, ये भी एक पॉइंट है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।